तो आज हम लेके आए एक स्पेशल डील जो कि है iPhone 6s plus सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार एक सौ पचास रुपए में आप इधर देख सकते हैं। तो गाइस ये वाले डील हमारे एक एजेंट ने Telegram चैनल पे डाला था। जो लोगों ने हमारे Telegram चैनल ज्वाइन किए होंगे उनको तो पता होगा कि हम Telegram पे ऐसे बहुत ही सस्ते में आईफोन्स एंड एंड्रॉइड फोन की इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग डील डालते रहते हैं। जिन लोगों को नहीं पता वो हमारे Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, नीचे आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये iPhone 6s plus जिसका प्राइस है पाँच हज़ार एक सौ पचास रुपये, थर्टी टू जीबी का वेरिएंट है, Grade C- माइनस का है। Grade C- माइनस में फोन के अंदर दो फंक्शनल इश्यू आ सकता है, तो चलिए देखते हैं क्या है। एंड गाइस ये बल्क सेक्शन का है, तो जैसे हम इसका व्यू इमेज भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं पहले इसका आपको कंडीशन दिखा देता हूँ कि कैसी कंडीशन का ये iPhone 6s plus आने वाला है। गाइस पहले तो ये ना रोज गोल्ड कलर का है, देख सकते हैं, एंड थोड़े बहुत मेजर पेंट पीला बबल है, देख सकते हैं कहीं कहीं पे कलर निकला हुआ है, बाकी कुछ टूटा फूटा तो नहीं है। फ्रेम बाय फ्रेम कंडीशन आप देख सकते हैं जो कि अच्छी है। एंड ये इसका फ्रंट का कंडीशन जो कि डिस्प्ले का है, जो कि इसमें भी कोई भी इश्यू नहीं है, देख सकते हैं कोई स्पॉट लाइन ऐसा तो कुछ नहीं है। एंड गाइस ये ना स्क्रीन में आपको दिखा देता हूँ इसका qc report की जो इसका स्क्रीन रहने वाला है वो रहने वाला है, ओरिजिनल रहने वाला है, स्क्रीन कॉपी नहीं आएगा, जो कि ये एक प्लस पॉइंट है। बट दो फंक्शनल इश्यूज की बात करें तो लिखा है कि इधर मोर देन थ्री वाइट पैचेस रहेंगे डिस्प्ले के अंदर, तो देखते हैं कितने वाइट पैचेस आते हैं, कैसे आते हैं। माइनर स्क्रैच रहेगा फिजिकल स्क्रीन कंडीशन में, बैटरी जो रहेगा इन सर्विस रहेगा, बैटरी हेल्थ कम आएगा। नीचे अगर हम जाते हैं तो लिखा है BC image blur, back back camera blur रहेगा। पिछली बार हमने आईफोन सेवन प्लस ऑर्डर किया था बैक कैमरा ब्लर, बट हमको कैमरा बहुत ही मस्त मिला था, तो इस बार देखते हैं कैसा मिलता है। एंड फिजिकल कंडीशन में लिखा है कि मेजर स्क्रैच मेजर डेंट, मतलब कि बॉडी के ऊपर स्क्रैच एंड डेंट हो गए, जो कि मैंने दिखा दिया। एंड गाइस ये जो मैं कंडीशन दिखा रहा हूँ यही सेम फोन आने वाला है, क्योंकि बल्क सेक्शन में हम जो भी फोन दिखते हैं वही फोन आते हैं गाइस। एंड फिर मैं इस फोन को आपको मैं सेल कर दूंगा, जो भी हमारे सब्सक्राइबर पहले आएंगे उनको ये आईफोन 6s में बहुत ही कम प्राइस में सेल कर दूंगा, या फिर मैं गाइस इसका मैं गिव अवे भी कर सकता हूँ, वो तो अभी आगे Unboxing में देखने वाले। चलिए फटाफट से मैं इसको ऑर्डर कर लेता हूँ। आईफोन 11 है, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। गाइस ये तेरह हज़ार दो सौ चालीस रुपये वाला आईफोन 11, ये भी मैंने डील रखा है इस आईफोन 11 के ऊपर। कैसा डील रखा है तो गाइस ये आईफोन 11 अगर आप मेरे से बाई करवाते हो, मुझे ऐसे रिव्यू के लिए देते हो, प्रीपेड ऑर्डर करवाते हो, तो ये आईफोन 11 मैं आपको दिलाऊंगा सिर्फ और सिर्फ बारह हज़ार सात छः सौ रुपये में। जी हाँ, बारह हज़ार छः सौ रुपये में आपको आईफोन 11 मिलेगा, वो भी ग्रेड बी माइनस का, कुछ भी डिफेक्ट नहीं आएगा, ठीक है। तो फिलहाल मैं इसको रिमूव कर लेता हूँ क्योंकि मुझे ये नीचे वाला ऑर्डर करना है। ये देख सकते हैं ये बल्क में एक लॉट था, सिंगल ही पीस था गाइस। एंड अभी भी फिर से बता, बता देता हूँ कि आपको ऐसे बहुत सस्ते में चाहिए डील तो हमारा Telegram चैनल जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। चलिए फटाफट से मैं ऑर्डर लगा देता हूँ। इधर से मैं यूपीआई सिलेक्ट कर लेता हूँ। गाइस अभी देख सकते हैं कि प्राइस इसका थोड़ा कम हो गया है, चार हज़ार सात सौ तेरह रुपये, क्योंकि गाइस मेरे वॉलेट में ऑलरेडी अमाउंट कुछ था जो कि मैंने इधर यूज कर लिया है, इसलिए इसका प्राइस कम दिखा रहा है। पे नाउ करते हैं और राइट देख सकते हैं मैंने पेमेंट जो कि कर दिया है, कॉन्ग्रेचुलेसन लिखा आ गया है, मतलब कि हमारा ऑर्डर जो कि लग चुका है, ठीक है। तो ये पाँच हज़ार सौ रुपये का iPhone 6s plus हमारे एड्रेस पे डिलीवर हो जाएगा तीन दिन में। तो चलिए फिर मिलते हैं इसके फुल Unboxing वीडियो में। फाइनली गाइस चार दिन के बाद डिलीवर्ड हो गया हमारा iPhone 6s plus। करते हैं इसकी Unboxing.
ऑलराइट गाइस, बबल रैप्स को निकाल देंगे पहले तो एंड रखेंगे साइड पे। बिल भी देख लेते चलिए। तो बिल के अंदर आप देख सकते हैं प्राइस एंड लिखा है second hand Apple iPhone six S plus, तीन बत्तीस में हमने इसको ऑर्डर किया था, Grade C- माइनस का था। बट गाइस कलर इधर लिखा है सिल्वर एंड जब हम इसको ऑर्डर कर रहे थे तो हमने देखा था इसका कलर जो कि रोज गोल्ड कलर था। तो आशा करते हैं कोई झोल ना हो तो अच्छी बात है। चलिए इसको रखते हैं साइड पे। एंड गाइस ये रहा हमारा डिवाइस, बहुत बड़ी साइज का है, रखते हैं साइड पे। और कुछ देखने को नहीं मिलेगा बॉक्स के अंदर, तो बॉक्स को रखते हैं पे। एंड गाइस ये रहा, ओके निकालते हैं। ओके गाइस तो ये है सिर्फ और सिर्फ चार हज़ार नौ सौ रुपये का iPhone six S plus. Okay तो देख सकते हैं कुछ ऐसी कंडीशन में हमको मिला है। जैसा कि देख सकते हैं गाइस कलर है इसका रोज गोल्ड, बट बिल के अंदर लिखा है सिल्वर कलर। तो पता नहीं पता नहीं क्यों इन लोगों से ऐसी गलती होती है। चलिए कोई बात नहीं, हमें बस हमारा फ़ोन सही होना चाहिए। तो गाइस पहले तो देख सकते हैं कि रोज गोल्ड कलर का जो आईफोन सिक्स एस हमने ऑर्डर किया है बल्क सेक्शन से, कुछ ऐसी कंडीशन में हमने को मिला है। जैसा कि हमने फोटो में देखा था व्यू इमेज करके, बिल्कुल सेम वही कंडीशन का ही हमको रिसीव हुआ है। फ्रेम बाय फ्रेम कंडीशन आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम ही है। एंड गाइस चलिए एक काम करते हैं, इसका आउटडोर में जाकर कुछ कंडीशन आपको दिखा देता हूँ।
मैंने इस आईफोन सिक्स एस को अभी साफ भी नहीं किया, देख सकते हैं ग्लू वगैरह चिपका हुआ है। तो आउटडोर कंडीशन की बात करें तो पहले तो गाइस बैक पैनल देख सकते हैं साफ सुथरा लगेगा। अगर थोड़ा बहुत हम पास से देखें तो आपको थोड़ा स्क्रैच आपको देखने को मिल जाएगा इधर नीचे। एंड फ्रेम बाय फ्रेम इधर आप देखें तो इधर आपको कलर निकला हुआ देखने को मिल जाएगा, प्लस आपको डेंट भी देखने को मिल जाएंगे। एंड ये जो ऑडियो जैक है, स्पीकर गिल है, उसके अंदर आपको ना डस्ट देखने को मिल ही जाएगा क्योंकि ये पुराना फ़ोन है, सेकंड हैंड फ़ोन है इसलिए। एंड फ्रेम बाय फ्रेम तो गाइस बिल्कुल ओके है, साफ सुथरा है, देख सकते हैं। बट हाँ ऊपर इधर देख सकते हैं, इधर आपको डेंट देखने को मिलेंगे एंड कलर भी निकला हुआ देखने को मिल जाएगा। इधर भी आपको कलर निकला हुआ देखने को मिल जाएगा। बटन तो सारे सही से प्रेस हो रहे हैं, उसमें दिक्कत नहीं है। एंड गाइस बात करते हैं इसके कैमरा लेंस के ऊपर, तो कैमरा लेंस के ऊपर तो कुछ नहीं, बट साइड साइड पे आपको देख सकते हैं बहुत सारे डस्ट देखने को मिल जाएगा। एंड गाइस बात करें इसकी स्क्रीन की, तो स्क्रीन तो एक्सलेंट ही हम बोलेंगे। देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर स्क्रैच ऐसा कुछ नहीं, बस थोड़े बहुत यूजर सिंपल आपको देखने को मिलेंगे। एंड टच आईडी का भी कंडीशन देखें तो ये भी साफ सुथरा ही है, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइस इस आईफोन सिक्स का आउटडोर कंडीशन। ऑलराइट गाइस, तो देखा आपने इसका आउटडोर कंडीशन। चलिए अभी वक्त आ गया इस फोन को बूट करने का, तो मैं देखता हूँ पावर बटन प्रेस करके देखते हैं एप्पल का लोगो आता नहीं आता। ओके एप्पल का लोगो आ गया, देख सकते हैं। एंड गाइस इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये जो हमने ऑर्डर किया है फोन, हमने ओरिजिनल स्क्रीन में ऑर्डर किया है, तो देखते हैं स्क्रीन की क्वालिटी कैसी रहने वाली है। ओरिजिनल सही में ओरिजिनल है या फिर कॉपी है। हम लास्ट में थ्री टूल भी चेक करेंगे, सब कुछ देखेंगे थ्री टूल में कि कौन से कौन से पार्ट चेंज है, कौन से पार्ट ओरिजिनल है, सब कुछ देख सकते हैं। फोन हमारा बूट हो गया है। पहले तो गाइस डिस्प्ले की बात करूँ तो जी हाँ, डिस्प्ले की क्वालिटी तो बिल्कुल ओरिजिनल वाली ही हमको लग रही है। ट्रूटोन आपको नहीं मिलेगा क्योंकि आईफोन सिक्स में ट्रूटोन का फ्यूचर नहीं होता। एंड देख सकते हैं ऑटोमेटिक ब्राइटनेस पता नहीं क्यों कम हो गया एंड ऑटोमेटिक ये बढ़ ज़्यादा हो रहा है। आई थिंक ये ऑटो ब्राइटनेस पे सेट है। चलिए हम खुद से देखते हैं। ओके देख सकते हैं मैं फुल ब्राइटनेस कर रहा हूँ तो अच्छा खासा ब्राइटनेस है, पीक ब्राइटनेस है एंड कलर्स आ रहे हैं वो भी आ, सही लग रहे हैं मुझे फिलहाल तो। एंड टच रिस्पॉन्स की बात करें तो ये भी बिल्कुल सही से वर्क कर रहा है। देख लेते हैं हम ऐसे कॉर्नर टू कॉर्नर, तो इधर भी आप देख सकते हैं कि टच रिस्पॉन्स आपको कहीं से ऐसा लगेगा नहीं कि छूट रहा है एंड बिल्कुल स्मूथ हो रहा है, देख सकते हैं।
तो टच रिस्पॉन्स में गाइस फिलहाल तो मुझे कोई दिक्कत देखने को नहीं मिली, बाकी आगे हम गेमिंग वगैरह टेस्ट करेंगे तब जाके सब कुछ क्लियर हो जाएगा। फिलहाल मैं इसका आपको बैटरी हेल्थ दिखा देता हूँ। मेंशन था कि बैटरी इन सर्विस रहेगा, तो जी हाँ बैटरी सर्विस तो है, बट देखिए बैटरी हेल्थ तो seventy one percent, eighty percent से नीचे मेंशन था, तो seventy one percent battery health आपको देखने को मिला। बैटरी ओरिजिनल है या फिर चेंज है वो सब कुछ हम लास्ट में थ्री टूल में देखेंगे। और इसका मैं आपको अबाउट सेक्शन दिखा देता हूँ, जनरल में जाएंगे, अबाउट सेक्शन में आप देख सकते हैं फिलहाल ये फिफ्टीन पॉइंट सेवन पॉइंट वन पे अपडेटेड है iPhone 6s plus, जिसको हमने ऑर्डर किया है थर्टी टू जी बी के वेरिएंट में। बाकी मॉडल नंबर सब कुछ आप इधर देख सकते हैं। एंड गाइस बात करें वर्किंग कंडीशन की, तो ये जो बटन्स है ये तो बिल्कुल सही से वर्क कर रहे हैं। रिंगर की तो रिंगर की भी बिल्कुल वर्क कर रहा है एंड ये ना फोन वाइब्रेट भी हो रहा है, तो हैप्टिक फीडबैक भी मुझे फील हो रहा है। और बटन ये भी बिल्कुल सही से वर्क कर रहा है। ये जो होम बटन है ये भी प्रेस तो हो रहा है स्मूथ। चलिए टच आईडी वर्क कर रहा नहीं कर रहा वो भी हम देख लेते हैं। ऐड कर लेता हूँ टच आईडी, तो देख सकते हैं ऐड फिंगरप्रिंट का ऑप्शन आ गया है एंड कैप्चर हो रहा है, बड़ा फास्ट हो रहा है, कंप्लीट हो गया है। चलिए कंटिन्यू करते हैं एंड पासवर्ड सेट कर लेता हूँ मैं। राइट, चलिए अभी ट्राई करते हैं। तो पहले तो मैं फ़ोन को लॉक करूंगा, देख सकते हैं मैंने लॉक कर दिया है एंड इसको मैं थोड़ा हल्का सा प्रेस करूंगा तो फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। अगर मैं अदर फिंगर से करूंगा तो नहीं होगा एंड जैसे ही मैं ये फिंगर टैप करूंगा तो अनलॉक हो जाएगा। टच आईडी बिल्कुल स्मूथ वर्क करेगा, उसमें दिक्कत नहीं है। बाकी और कुछ हम देख लेते हैं। हाँ, इसका स्पीकर भी टेस्ट कर लेते हैं। मैं साउंड ट्राई करता हूँ। जैसा कि देखा आपने साउंड इसका जो स्पीकर है वो वर्क कर रहा है, बट गाइस मुझे लग रहा है कि स्पीकर थोड़ा जो वॉल्यूम है वो थोड़ा कम है, लाउड उतना नहीं जितना लाउड होना चाहिए। बाकी आगे यूट्यूब वगैरह चलेंगे तो, तो क्लियर हो जाएगा। फिलहाल गाइस बात कर लेते हैं इसके मेन चीज कैमरा की। कैमरा इसका वर्किंग है या नहीं, मेंशन था कि bc image blur, back camera blur होगा। चलिए ओपन करते हैं एंड ये back camera guys, back camera तो पूरा क्लियर है, ब्लर तो कुछ भी नहीं देख सकते, बड़ा ही मस्त फोटो आ रहा है। मैं एक फोटो कैप्चर कर रहा हूँ एंड बात करते हैं इसकी क्लियरिटी की, तो गाइस बिल्कुल क्लियर है। बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, तो देख सकते हैं फ्रंट कैमरा भी बिल्कुल क्लियर है, इसमें भी कुछ भी दिक्कत नहीं है। एंड चलिए एक काम करते हैं, थोड़ा और डिटेल में कैमरा जानने के लिए हम कुछ आउटडोर में जाके photo sample and video sample लेके आते हैं। तो गाइस देखा आपने मस्त कैमरा है इस पाँच हज़ार रुपये के आईफोन 6s के अंदर। चलिए गाइस अभी ना इस iPhone 6s को मैं थोड़ा बहुत सेटअप कर लेता हूँ, बी जी एम आई डाउनलोड कर लेता हूँ, जियो का सिम लगा देता हूँ। तो चलिए मिलते हैं दो मिनट के बाद। ऑलराइट गाइस, तो मैंने इस iPhone 6s को सेटअप कर लिया है एंड पिछले कुछ तीन चार घंटों से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ गाइस, सब कुछ मैंने टेस्ट कर लिया है। फंक्शनल डिफेक्ट मुझे कुछ भी देखने को नहीं मिला, बट गाइस मैं नॉर्मल यूज़ कर रहा हूँ कब से, मैंने बी जी एम आई इंस्टॉल किया, यूट्यूब वगैरह चला है। तो ये ना गाइस फ़ोन ओवर हीट आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि पुराना फ़ोन है, 2016 का मॉडल है iPhone 6s।
प्लस, तो जितने भी हम पुराने आईफोन्स में जाते हैं फोन एक्स के नीचे, तो उसमें ना हमको ओवर हीटिंग बड़ा कॉमन देखने को मिलता है। तो इस आईफोन सिक्स एस में भी आपको ओवर हीटिंग देखने को मिलेगा। बाकी देखते हैं आगे हम बीजीएमआई भी टेस्ट करने वाले, देखते हैं फिर कितना ओवर हीट होता है। एंड चलिए अभी गाइस इस फोन के अंदर जियो का सिम लगाना थोड़ा बाकी रह गया था, तो मैं जियो का सिम लगा देता हूँ। तो मेरे आईफोन सिक्स एस के अंदर से मैं सिम निकाल देता हूँ। बात करें दोनों की साइज की, तो आप देख सकते हैं ये जो आईफोन सिक्स एस है वो कितना छोटा लग रहा है आईफोन सिक्स एस प्लस के मुकाबले। आपको बड़ी साइज का आईफोन चाहिए तो आप प्लस सीरीज में जा सकते हो। जैसा कि देख सकते हैं कि आईफोन सिक्स एस कितना कॉम्पैक्ट एंड कितना मिनी है, एंड ये जो आईफोन सिक्स एस प्लस है वो कितना बड़ा बड़ी साइज का है, देख सकते हैं। तो अगर आपको बड़ी साइज का आईफोन चाहिए, गेमिंग के लिए चाहिए, तो आप प्लस सीरीज लीजिए, आईफोन सिक्स एस प्लस लीजिए, सेवन प्लस लीजिए, एट प्लस लीजिए, उसमें आपको डिस्प्ले बड़ा मिलेगा। एंड इस, इसमें आप देख सकते हैं कि सिक्स एस, सिक्स एस में कितना डिस्प्ले छोटा है। तो गेमिंग के लिए आप प्लस सीरीज में ही जा सकते हैं, ठीक है। सिम हम टेस्ट कर लेते हैं। ऑलराइट, तो हमने सिम तो लगा दिया है, डिटेक्ट हो गया है, जियो लिखा आ गया है, नेटवर्क बड़ा ही फुल आ रहा है। गाइस ये फ़ोन वैसे फाइव जी नहीं है, फोर जी है। चलिए कॉलिंग टेस्ट करते हैं। मैं मेरे ही फ़ोन में मैं कॉल करता हूँ, जिससे हम कॉलिंग टेस्ट भी कर लेंगे। तो देख सकते हैं कॉल आ गया है। चलिए टेस्ट करते हैं। पहले तो मैं इसका प्रॉक्सिमिटी सेंसर टेस्ट करूँगा। तो प्रॉक्सिमिटी सेंसर देख सकते हैं वर्किंग है। एंड अभी गाइस मैं थोड़ा आउटडोर में जाऊँगा, इस फ़ोन से बात करूँगा, देखते हैं इधर वॉइस आता है या नहीं आता, ठीक। तो मैं स्पीकर कर लेता हूँ।
तो गाइस अभी मैं मेरे स्टूडियो से थोड़ा बाहर आया हूँ, काफ़ी दूर आ गया हूँ। एंड अभी ये जो मैं बोल रहा हूँ ये आईफोन 6s के माइक से आपको सुनाई दे रहा है, तो आप माइक्रोफोन क्वालिटी जज कर सकते हैं।
ऑलराइट गाइस, तो देखा आपने कॉलिंग टेस्ट हमने किया, तो कॉलिंग में दिक्कत नहीं आने वाली, जैसा कि देखा हमने टेस्ट करके दिखाया आपको, ठीक है। तो चलिए अभी इस फ़ोन के अंदर हम मैंने यूट्यूब भी इंस्टॉल किया, तो मैं यूट्यूब आपको चला के दिखा देता हूँ। तो यूट्यूब ओपन करेंगे, कुछ वीडियोस वगैरह चलाएंगे। तो पहले तो देख सकते हैं इसका जो स्पीकर है, जो स्पीकर है वो आ, सही है, देख सकते हैं। स्पीकर की क्वालिटी में गाइस कुछ ऐसा नहीं कि फटा हुआ है या फिर बैठा हुआ स्पीकर, ऐसा नहीं है, सही है, ज़्यादा लाउड नहीं है, बट ओके काम चल जाएगा। एंड आप डिस्प्ले क्वालिटी आप देख सकते हैं सही है, वीडियो कंज्यूम करने के लिए भी ओके ही है। एंड गाइस आपको नॉर्मल यूसेज पे आपको लैग देखने को नहीं मिलेगा। स्क्रॉलिंग वगैरह करोगे, यूट्यूब वगैरह इंस्टाग्राम चलाओगे तो आपको लैग फील आपको नहीं कराएगा ये आईफोन सिक्स एस, सही चलेगा नॉर्मल यूज में, कोई दिक्कत नहीं। चलिए मेन चीज़ हम इस फोन का टेस्ट करेंगे अभी, वो है इसका B G M I test. तो मैं B G M I open कर लेता हूँ। उससे पहले इसका हम चार्ज देख लेते हैं कितना अवेलेबल है। इस चार्ज अवेलेबल है ट्वेंटी सेवन परसेंट एंड टाइम कितना वो भी हम देख लेते हैं। टाइम हुआ है पाँच बज के पैंतालीस मिनट, तो मैं नोट कर लेता हूँ। नोट कर लिया, हम पाँच बज के पैंतालीस मिनट को B G M I start कर रहे हैं। और चार्ज इस फ़ोन के अंदर फिलहाल अवेलेबल है ट्वेंटी सेवन परसेंट। चार्ज गाइस थोड़ा कम है, बाकी देखते हैं कितना ड्रॉप होता है, कितनी मिनट हम गेम प्ले करते हैं एंड कैसा गेम प्ले चलता है इस आईफोन सिक्स एस के अंदर। पहले तो मैं इसको अनम्यूट करूँगा।
इसमें थोड़ा नूब हूँ बीजीएमआई में, तो कमेंट मत करना कि आप बड़ा नूब हो बीजीएमआई में, क्योंकि इसमें नया प्लेयर हूँ बीजीएमआई ग्राफिक्स में। तो हमको देखने को मिलेगा बैलेंसेड, मीडियम, स्मूथ में हमको देखने को मिलेगा हाई का ऑप्शन। इससे ऊपर आप कुछ भी एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते। गाइस इसके अंदर ना आपको जायरोस्कोप वर्किंग मिलेगा, मैं दिखा देता हूँ, देख सकते हैं जायरोस्कोप वर्क करेगा। बाकी देखते हैं कैसा चलता है आगे। एंड गाइस देख सकते हैं मैं गेम तो खेल पा रहा हूँ एंड लैग तो नहीं हो रहा है एंड टच रिस्पॉन्स में दिक्कत नहीं आ रही क्योंकि हमने इसको ओरिजिनल स्क्रीन में ऑर्डर किया था। बट ओके आई थिंक एक बार फायर बटन मेरे से इधर से मिस हो गया। एंड देख सकते थोड़ा फ्रेम ड्रॉप हमको देखने को मिला है, अगर आपने शायद नोट किया होगा, देख सकते हैं गाइस। तो फ्रेम ड्रॉप आपको देखने को मिलेगा इस iPhone 6s plus के अंदर। चलिए खैर देखते हैं आगे क्या होता है। ना हाँ राइट गाइस, देख सकते हैं गेम हमारा खत्म हो गया है। एंड गाइस देखा आपने कि गेम प्ले तो कर पाएंगे, उसमें दिक्कत नहीं है। हमने बीजीएमआई खेला, ज़्यादा कोई लैग देखने को नहीं मिला। बट देखा आपने कि पहले तो मुझे जिटर देखने को मिला, एक दो जगह पे जिटर हुआ गाइस, तो आपको शायद ऐसा प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। But guys smooth gaming experience नहीं करेगा आपको ये iPhone 6s, क्योंकि ये थोड़ा पुराना है। इसका जो एप्पल ए नाइन प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि उतना अच्छा गेमिंग एक्सपीरियंस आपको नहीं करेगा 2024 में। अगर गाइस आईफोन सेवन प्लस आप लेते हो तो उसके अंदर आपको Apple A ten fusion chip देखने को मिलती है, जो कि वो अच्छा एक्सपीरियंस कराएगा। तो अगर आप बीजीएमआई खेलना चाहते हो, थोड़ा स्मूथ खेलना चाहते हो, तो आईफोन 6s से बेटर आईफोन सेवन प्लस आप लीजिए, वो सही रहेगा। बाकी बात करते हैं हीटिंग की, तो देखो गाइस हीट तो हुआ है बट उतना ज़्यादा ओवर हीट नहीं बोलूँगा मैं। नॉर्मल यूज़ कर रहा था तब भी इतना हीट हुआ था एंड अभी मैं गेमिंग कर रहा हूँ बीजीएमआई, फिर भी इतना ही हीट है, तो हीटिंग तो बट होगा गाइस। आईफोन अगर आप चला रहे हो पुराना आईफोन तो आपको हीटिंग हीटिंग तो आपको फेस करना ही पड़ेगा, ठीक है। अगर चार्ज कितना ड्रॉप हुआ तो हमने जब इसको स्टार्ट किया था पाँच बज के पैंतालीस मिनट था एंड अभी हुआ है पाँच बज के चौवन मिनट, मतलब कि नौ मिनट हुआ है and twenty seven percent charge था एंड अभी चार्ज आ गया है 24%, मतलब कि कितना ड्रॉप हुआ 3%। तो गाइस 9 मिनट में 3% का ड्रॉप देखने को मिला, जो ठीक ठाक ही हम बोलेंगे। बीजीएमआई खेलोगे तो आपको इतना ड्रॉप देखने को मिलेगा एंड नॉर्मल यूज करोगे तो शायद थोड़ा ज़्यादा आपको बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। अगर आप छोटा फोन लेते हो iPhone six S, iPhone S first, तो उससे तो अच्छा बैटरी बैकअप निकाल के देगा, क्योंकि इसके अंदर थोड़ा थोड़ा बड़ा बैटरी होता है, एम एच थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा होता है इस आईफोन 6s plus के अंदर। चलिए अभी मैं इसका आपको थ्री टूल दिखा देता हूँ।
ओके गाइस, तो देख सकते हैं हमारे इस iPhone 6s को मैंने थ्री यू टूल में कनेक्ट कर लिया है। पहले इसका जो प्रोडक्शन डेट निकल के आ रहा है 2016 12 11 एंड देख सकते हैं iPhone 6s plus thirty two G B जैसा कि हमने ऑर्डर किया था रोज़ गोल्ड कलर में, तो सब कुछ न्यू नहीं है। बट बात करेगा इस बैटरी हेल्थ की, तो इधर दिखा रहा है बैटरी लाइफ 73% एंड अगर हम देखें सेटिंग में तो देख सकते हैं इधर दिखा रहा है 71%। तो बैटरी में कुछ ना कुछ झोल तो होगा ही। एंड चार्ज टाइम दिखा रहा है 2132 टाइम्स इस बैटरी को चार्ज किया गया है। इसका व्यू वेरिफिकेशन रिपोर्ट चेक करते हैं, देखते हैं कौन से कौन से पार्ट आईफोन के चेंज है। तो मैं व्यू वेरिफिकेशन रिपोर्ट करता हूँ। तो गाइस पहले तो देख सकते हैं जो स्कोर निकल के आया वो 97 स्कोर है, जो कि एक अच्छा स्कोर बोलेंगे। बट अगर हम देखें कौन से कौन से पार्ट चेंज है तो पहले तो देख सकते हैं एक जो कि अननोन दिखा रहा है वो क्या है हम देख लेते हैं। तो इसका सेल मॉडल डेमो डिवाइस है। तो गाइस ये एक डेमो डिवाइस ऐसा बता रही है। दूसरा है सब कुछ नॉर्मल है, कैमरा वगैरह तो सब कुछ जेन्युइन है, बट इधर आप देख सकते हैं कि हाउ टू जज में लिखा है स्क्रीन। तो इसका स्क्रीन भी गाइस, भले हमने इसको ओरिजिनल स्क्रीन ऑर्डर किया, स्क्रीन की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है no doubt, but screen guys copy रहने वाला है, देख सकते हैं चेंज रहने वाला है, हाउ टू जज लिखा है, देख सकते हैं स्क्रीन जो हमको ओरिजिनल एप्पल का वो देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो बाकी सब कुछ नॉर्मल है, देख सकते हैं। वैसे ये था इस आईफोन सिक्स एस का थ्री यूटोल रिपोर्ट।
ऑलराइट गाइस, तो देखा आपने इसका थ्री टूल। तो गाइस ये था इस आईफोन 6s का unboxing and review grade C minus का, जो कि हमने बल्क सेक्शन से ऑर्डर किया था। किसी कस्टमर के लिए गाइस मैंने ये ऑर्डर नहीं किया। आई थिंक मैं इस फोन को सेल करूंगा, बट गाइस फिलहाल मैं इसको सेलिंग करने का मेरा कोई आइडिया नहीं, क्योंकि अभी मैं इसको और चलाऊंगा, कुछ एक दो मंथ चलाऊंगा इस फोन को, फिर इसको मैं बहुत कम प्राइस में सेल कर दूंगा या फिर मैं इसका कर दूंगा गिव अवे। जी हाँ गाइस, मैं गिव अवे भी कर सकता हूँ। एंड गिव गिव अवे का रूल्स तो आपको पता ही होगा, जो भी हम हमारे वीडियोस पे अच्छी कमेंट कमेंट्स करता है उनमें से मैं किसी एक रैंडम कमेंट को पिक करके उनको बनाता हूँ हमारा गिव अवे विनर। तो शायद आईफोन 6s का मैं गिव अवे कर सकता हूँ एंड आप भी बन सकते हैं इस आईफोन 6s का विनर। एंड गाइस आपको एक आईफोन 6s कैसा लगा इस गाइस, एंड हाँ ये वाले डील ना हमने हमारे Telegram चैनल पर डाला था, तो हमने टेस्टिंग के लिए इसको ऑर्डर किया था। तो ऐसे डील हम और भी Telegram पे डालते रहते हैं। तो Telegram चैनल अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि उधर से आप ऐसे डायरेक्ट डील आपके होम एड्रेस पे कैश ऑन डिलीवरी मंगवा सकते हैं हमसे, ठीक है। और हमारा नंबर आपको नीचे मिल जाएगा एंड अगर आपको ऑर्डर करना नहीं आता तो नीचे एक वीडियो भी मिल जाएगा आपको how to order का, वो भी जाके आप चेक कर सकते हैं गाइस। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट किसी डील में, नेक्स्ट किसी अनबॉक्सिंग वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर।